हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भारत का national Flower Lotus. Lotus बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव लगता है जब वह पूरी तरह से खिला होता है। तो आइए हम Lotus ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले पेपर को टू पार्ट में डिवाइड किया। जितना बड़ा हमें Lotus बनाना है उतने साइज का दो मार्क कर लेते हैं बहुत ही हल्के से। और हम जो Drawing करेंगे ना उसको भी हम बहुत हल्का करेंगे, बिल्कुल भी डार्क नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें मैंने ब्लैक आउटलाइन बिल्कुल भी नहीं दिया है। कलर पेंसिल यूज़ किया है। कलर पेंसिल से Drawing करने के लिए, कलरिंग करने के लिए हमारा पेंसिल कलर थोड़ा लाइट रख दिखना चाहिए, क्योंकि पेंसिल जो है ना वो ब्लैक दाग छोड़ देता है, तो फिर उस पर कलर सुंदर नहीं लगता। इसलिए हम बिल्कुल हल्का Drawing करेंगे। Lotus बहुत इजी है ड्रॉ करने में, कर्व लाइन ही है, बस वही ध्यान देना है कि हमें कर्व लाइन से ही Lotus ड्रॉ करना होता है। और इस तरह हमारा Lotus ऑलमोस्ट ड्रॉ हो रहा है। Lotus वैसे तो बहुत ही कलर का होता है, काफ़ी कलर्स होते हैं इसमें। मैंने भी आज इसकी कलरिंग में ढेर सारे कलर्स को यूज़ किया है, जो हम step by step देखेंगे। मैंने पेंसिल शेडिंग किया है। पेंसिल शेडिंग टेक्निक जो होती है वैसे तो बहुत ही सिंपल होती है, सिर्फ हमें उसे ध्यान देना होता है कि हमें कहाँ कितना कब लगाना है। है तो ये बहुत ही इजी, बहुत सुंदर लगता है। लेकिन पिंक कलर स्टार्ट मैंने पिंक कलर से किया है। सारे पेटल्स को पिंक कलर से हल्का हल्का शेप देते हुए स्ट्रोक करेंगे। Stroke pencil shading, pencil coloring का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, जहां हमें किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे पेंसिल को रख के और बहुत सॉफ्टली उसको लंबे से लाइन डालते हैं, जो आगे जा कर के बिल्कुल भी मिक्स होता हुआ, पेपर में मर्ज होता हुआ दिखता है। स्ट्रोक करते हुए कलरिंग करनी है, इसमें मिक्सिंग नहीं करनी।
सिर्फ स्ट्रोक ही दिखाना है हमें इसमें, और वो बहुत ही ज़्यादा प्रेस करके नहीं करना, नहीं तो पेपर पे उसका मार्क दिखेगा, इसलिए सॉफ्टली करना है। थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन दो तीन कोट से फिर वो कलर का इफ़ेक्ट आ जाता है। सारे पेटल्स में पिंक कलर करेंगे, थोड़ा-थोड़ा कहीं-कहीं लेमन येलो डाला है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा हर पेटल में डाला है, क्योंकि Lotus में बहुत सारे कलर्स दिखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। वर्मिलियन उससे थोड़ा हाईलाइट करेंगे, क्योंकि आउटलाइन नहीं किया मैंने ब्लैक कलर से, तो हम इसे कलरिंग से ही हाईलाइट भी करेंगे, आउटलाइन भी करेंगे और स्ट्रोक करते हुए कलर को मिक्स भी करेंगे। वर्मिलियन कलर से अभी कर रहे हैं। एक शेप देना है, साथ-साथ शेप भी देते जाएंगे कलरिंग के साथ-साथ। हर पेटल को हाईलाइट करेंगे। और भी ढेर सारे कलर्स यूज कर रहे हैं इसमें हम, लेकिन सबको step by step डालेंगे। जैसा राइट साइड किया था वैसा ही लेफ्ट भी कर लिया। इसको भी हाईलाइट करेंगे पिंक, लेमन येलो और वर्मिलियन से। कहीं कहीं येलो डालना है, हर पेटल में बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस हल्का हल्का डालना है। हाईलाइट करते हुए शेडिंग करेंगे स्ट्रोक की तरह से। अच्छे से मिक्स होता रहता है। अगर हम बहुत अच्छे से कलर करें ये खुद ही मिक्स होता रहता है। आप देख रहे होंगे ये खुद ही हाईलाइट हो रहा है। सारे पेटल्स धीरे-धीरे खिलकर एक शेप में दिखने वाले हैं और दिख भी रहे हैं अभी। अभी हमें इसमें और भी कलर्स डालने हैं।
आगे आने वाले वीडियोस में मैं पेंसिल कलर के और भी टेक्निक्स बताऊंगी कि हम पेंसिल कलर से शेडिंग कैसे करेंगे, स्ट्रोक्स कैसे करेंगे। तो बने रहिए। कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये मैंने पर्पल कलर यूज़ किया है क्योंकि ये थोड़ा डार्क है और हमारा पर्पस सॉल्व करेगा, क्योंकि हम इसमें ब्लैक कलर नहीं डाल रहे हैं। तो ये वर्मिलियन पिंक के साथ मिक्स होकर के एक प्रॉपर शेप उभारेगा और कलर बहुत सुंदर खिलाएगा। इससे हाईलाइट भी करते हुए रहेंगे और स्ट्रोक भी करते रहेंगे। रेड कलर, थोड़ा सा रेड कलर भी डालेंगे ताकि वर्मिलियन और पर्पल के बीच का कलर वाइब्रेंट लगे। इसी के लिए हमने इसमें रेड कलर डाला है। बिल्कुल सॉफ्टली करते रहेंगे। स्ट्रोक दिखाना है तो हमें उसका ध्यान रखना है। ये डार्क भी हो रहा है, शेप भी खिल रहा है और सुंदर भी लग रहा है। जरा सा पिंक और लगा देते हैं। पेंसिल कलर की खासियत ये होती है कि आप उसमें जब तक आपको सुंदर ना लगे आप कोई भी कलर दो बार तीन बार बिल्कुल भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने एक बार फर्स्ट में पिंक डाल दिया तो मैं अब बाद में नहीं डालूंगी, मैं बिल्कुल डालूंगी। हाईलाइट करते रहेंगे डार्क कलर से। डार्क पर्पल है, स्ट्रोक दिखाएंगे। हमने खिला हुआ Lotus बनाया है तो उसमें दिखता है स्ट्रोक जैसा कलर, बस वही करने की कोशिश कर रहे हैं। वापस रेड डालेंगे। फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे कि इसके स्ट्रोक्स बहुत प्यारे लग रहे हैं। Lotus का बर्ड बनाते हैं, वही कलर्स यूज करेंगे या फिर कोई और भी कर सकते हैं, मैंने तो सेम किया है।
जरा सा ऑरेंज डाल देते हैं, वो एक ब्राउनिश लुक आता है, बहुत प्यारा लगता है। Sap green, lemon yellow, deep green, sap green. Deep green से लीफ बना लेते हैं। इसमें हम थोड़ी शेडिंग करते रहेंगे क्योंकि हमें इसमें स्ट्रोक नहीं दिखाना, तो बस ये शेडिंग ही रहेगा। शेडिंग भी हल्के हाथ से करते हैं। पेंसिल को कभी भी पेपर पे बहुत ज़्यादा प्रेस करके कलरिंग नहीं करते, Drawing भी नहीं करते। Drawing हमेशा हल्के हाथ से करनी चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट, और कलरिंग भी वैसे ही करनी चाहिए क्योंकि पेंसिल कलर का जो लीड होता है ना वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, टूटता बहुत जल्दी है। तो इसलिए हम जितना सॉफ्ट करेंगे ना हमारा उतना ही अच्छा रहेगा और उतना ही कम टूटेगा। सैप ग्रीन से बनाया, लाइट ब्लू से वाटर का इफेक्ट देते हैं। Lotus हमेशा वाटर में रहता है तो हम अपने Lotus के पास भी थोड़ा वाटर डाल देते हैं। लीफ के आसपास थोड़ा सा डार्क करके उसको हाईलाइट कर देते हैं और बाकी जगहों पे थोड़ा सा लाइट ही चलाएंगे पेंसिल। Lotus के ऊपर ब्लू कलर ही किया है, वो थोड़ा और हल्का किया है। पूरा अच्छे से वाटर का इफेक्ट डाल देते हैं। मुझे उम्मीद है आपको Lotus बनाने में मज़ा आया होगा। कलरिंग कैसी लगी और करने में कैसा आपको एक्सपीरियंस हुआ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मुझे ये भी बताएं कि आप नेक्स्ट किस चीज़ में पेंसिल शेडिंग सीखना चाहेंगे ताकि मैं आपके लिए वो वीडियो बना सकूं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड से सब्सक्राइब भी कराएं। Thank you.